नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल GOV News में। दोस्तों, today breaking news, Hindi news, headlines news के तहत हाल फिलहाल की खबरों में सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण खबरें हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। तो दोस्तों आइए उससे पहले जान लेते हैं आज की हेडलाइंस में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे jio को टक्कर देने के लिए vodafone ने उतारा है जबरदस्त प्लान। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बताएंगे कर्ज न चुकाने वाले लोगों के लिए बढ़ेगी मुश्किलें, इनकम टैक्स बना रहा है लिस्ट। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बताएंगे आतंकवाद का उद्योग पाकिस्तान को सामान्य पड़ोसी की तरह व्यवहार नहीं करने देगा, एस जयशंकर का कहना है। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बताएंगे खुफिया और सुरक्षा एजेंसियों में बड़ा बदलाव कर रहे हैं गृह मंत्री amit shah, पांच नए लोगों को मिलेगी बड़ी कमान। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बताएंगे स्विट्जरलैंड सरकार की बड़ी कार्रवाई, नीरव मोदी के चार बैंक खाते सीज किए गए हैं। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने सांसदों के लिए जारी किया है व्हिप। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बताएंगे जो कि पश्चिम bangal से आ रही है, बसीरहाट में पुलिस और bjp कार्यकर्ताओं के बीच झड़प, bjp ने कल बुलाया है बंद। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र ने चीन से कहा है उइगर मुसलमानों को उनके भले के लिए नजरबंद किया गया है। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बताएंगे G 20 summit के दौरान प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात के पहले ही ट्रंप ने दे दी है धमकी, भारत के टैरिफिक वृद्धि स्वीकृति नहीं देनी होगी वापसी। दोस्तों आइए जानते हैं खबरों को विस्तार से। उससे पहले दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटे बटन को जरूर से दबा दें और दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। जी हां दोस्तों, कर्ज न चुकाने वाले लोगों के लिए बढ़ेगी मुश्किलें, इनकम टैक्स विभाग बना रहा है लिस्ट। जी हां दोस्तों, आयकर विभाग ने कर्जदाताओं के सारे बैंक खाते और संपत्तियों की सूची बैंकों से साझा करने की तैयारी शुरू कर दी है। इससे जानबूझ करके कर्ज न चुकाने वाले लोगों के लिए महंगा पड़ सकता है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने आयकर विभाग को कर्ज न चुकाने वालों के लिए ऐसे डिफॉल्टरों की संपत्ति और खातों का ब्यौरा बैंकों से साझा करने को कहा है। कर्ज न चुकाने वाले लोगों की दिन प्रतिदिन संख्या बढ़ती जा रही है। सरकारी बैंकों ने इस बारे में सीबीडीटी से आग्रह किया था और इस कदम पर मकसद ऐसे कर्जदाताओं के खिलाफ घेरा कसना और उनके जनता के पैसे की वसूली करना है। सीबीडीटी के नए नियम के अनुसार कर विभाग किसी आयकरदाताओं के आयकर रिटर्न का यह ब्यौरा निकाल सकता है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि ऐसे कर्जदाताओं के बैंक खाते, गारंटरों और गिरवी रखी संपत्तियों का ब्यौरा साझा किया जाएगा। सूचना साझा करने से पहले ऐसे कर्ज चुकताओं को बकाया टैक्स का भी ध्यान रखा जाएगा। डिफॉल्टरों की चल या अचल संपत्ति की बिक्री से प्राप्त रकम के इस्तेमाल के पहले बैंक आयकर अधिकारियों के एनओसी भी लगा सकता है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि jio को टक्कर देने के लिए vodafone ने उतारा है जबरदस्त प्लान। जी हां दोस्तों, टेलीकॉम कंपनी jio को टक्कर देने के लिए अन्य कंपनियां अपने नए नए प्लान दिन प्रतिदिन लॉन्च करती जा रही है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि vodafone ने दो सौ उनतीस रुपए का रिचार्ज प्लान लेकर के आया है। इस प्लान के तहत ग्राहकों को अनलिमिटेड लोकल कॉल, एसटीडी और रोमिंग जैसी फायदा आप उनको मिलेगी। आपको बता दें कि इसकी जो वैधता होगी वो 28 दिनों की होगी और इसमें ग्राहक को रोजाना दो जीबी डाटा मिलेगा, यानी 28 दिन में छप्पन जीबी डाटा उनको मिलेगा और साथ ही 100 एसएमएस फ्री में दिया जाएगा। इसके अलावा अनलिमिटेड लोकल और एसटीडी कॉल की सुविधाएं भी मिलेगी और साथ ही रोमिंग कॉल की सुविधाएं उनको दी जाएगी। इन सभी फायदों के अलावा vodafone प्ले ऐप पर भी एक एक तरीके के गिफ्ट उनको दे रहा है। इसके जरिए live टीवी और मूवी का भी मजा ले सकते हैं। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि आतंकवाद का उद्योग पाकिस्तान को सामान्य पड़ोसी की तरह व्यवहार नहीं करने देगा, एस जयशंकर का कहना है। जी हां दोस्तों, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा है कि पाकिस्तान के इस तरीके के सहयोग के बड़े पैमाने पर आतंकवाद का फलता फूलता उद्योग है, क्योंकि वह देश सोच रहा है कि यह पड़ोसी के खिलाफ एक जरूरी यह एक तरीका है। यह भारत को कतई स्वीकार नहीं है और ज्यादा से ज्यादा देश इस विचार से सहमति जता रहे हैं। एस जयशंकर का कहना है कि मेरे ख्याल से आज बड़ी समस्या यह है कि क्या पाकिस्तान एक सामान्य देश और एक अन्य सामान्य पड़ोसी के रूप में व्यवहार करने के लिए तैयार है। मैं नहीं समझता हूं कि आज दुनिया में कभी भी आपको एक ऐसा देश मिलेगा जिसने आतंकवाद कृत का उद्योग तैयार किया है। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि गैर भेदभावपूर्ण व्यवहार के लिए पाकिस्तान को सबसे तरजीह राष्ट्र का दर्जा दिया गया है, लेकिन पाकिस्तान ऐसा करने के लिए विफल रहा है। उन्होंने कहा है कि कनेक्टिविटी दक्षिण एशिया के केंद्र में है, लेकिन पाकिस्तान भारत के संबंधित कनेक्टिविटी का विरोध करता रहा है। वो यह चुनौती है कि अगर एक देश आतंकवाद का इस्तेमाल करता है, सामान्य व्यवहार नहीं करता है, तो कनेक्टिविटी की बाध्यता हो जाती है। तो भारत ऐसे मुल्क के साथ कैसे काम कर सकता है? उन्होंने कहा है कि कोई आसान चुनौती नहीं है, हम इससे वर्षों से जूझ रहे हैं। यह कोई बड़ी चुनौती नहीं है जिसमें हम अकेले निपट रहे हैं। उन्होंने कहा है कि निराशावादी दृष्टिकोण अख्तियार नहीं करते हैं और भारत पाकिस्तान के बीच अच्छे रिश्ते से बढ़कर के उनके लिए कोई खुशी नहीं हो सकती है, लेकिन मौजूदा हालात में हमारे सामने यह सबसे बड़ी मुश्किलें हैं। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि स्विट्जरलैंड सरकार की बड़ी कार्रवाई, नीरव मोदी के चार बैंक खाते सीज किए गए हैं। जी हां दोस्तों, पंजाब नेशनल बैंक के साथ हजारों करोड़ रुपए के लोन फंड करने के आरोप में मनी लॉन्ड्रिंग केस में भगोड़े साबित किए जा चुके हीरा कारोबारी नीरव मोदी का स्विट्जरलैंड सरकार ने बड़ी कार्रवाई की है। सरकार ने नीरव मोदी के चार बैंक खातों को सीज कर दिया है। स्विट्जरलैंड सरकार की ओर से की गई कार्रवाई के बाद नीरव मोदी से जुड़े लोगों ने भी उनके अकाउंट को जमा रुपए का भी इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। सरकार की इस कार्रवाई के बाद नीरव मोदी के कुल करीबन छह बिलियन डॉलर की संपत्ति उसके हाथ से चली गई है। आपको बता दें कि भारत के सरकारी बैंकों से हजारों करोड़ रुपए की धोखाधड़ी करने वाले लंदन भागे हीरा कारोबारी नीरव मोदी का शिकंजा कसता दिखाई दे रहा है। लंदन की वेस्टमिंस्टर कोर्ट ने नीरव मोदी को जमानत याचिका चौथी बार खारिज कर दी गई। ऐसे में अभी लंदन जेल में उनकी अगली सुनवाई होगी। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें जो कि पश्चिम बंगाल से आ रही है। बसीरहाट में पुलिस और bjp कार्यकर्ताओं के बीच झड़प हो गई है और bjp ने कल बुला दिया है बंगाल बंद का ऐलान। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल जंग का मैदान बनता जा रहा है। राजनीतिक हिंसा का दौर थमने का नाम नहीं ले रहा है। तृणमूल कांग्रेस और bjp कार्यकर्ताओं के बीच कई जगह झड़पें हो रही है। bjp कार्यकर्ताओं की हत्या के खिलाफ आज पार्टी ने पश्चिम बंगाल में कई जगह प्रोटेस्ट किया है और अपने पार्टी कार्यकर्ताओं के ऊपर हो रहे सियासी हमले और हत्या के खिलाफ आज bjp ने पश्चिम बंगाल में कई जगह पर बवाल मचा है।
पश्चिम बंगाल में इस सियासी घमासान की गूंज दिल्ली तक सुनाई दे रही है। आपको बता दें कि आज 24 परगना में 100 ले जा रहे bjp कार्यकर्ताओं से पुलिस में झड़प हो गई और कल bjp ने पश्चिम बंगाल में बसीरहाट में बंद बुलाया है। इसके अलावा bjp कल पूरे पश्चिम बंगाल में काला दिवस भी मनाएगी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल में bjp और तृणमूल कांग्रेस के बीच चल रही खूनी सियासी जंग के चलते हालत पूरी तरीके से बेकाबू हो गए हैं। कहीं होर्डिंग और पोस्टर के ऊपर जय श्री राम के नारे लिखे गए हैं तो कहीं रोड ब्लॉक की गई है और तो कहीं bjp और तृणमूल कांग्रेस कार्यकर्ताओं के बीच भिड़ंत भी हो गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पश्चिम बंगाल सरकार से इस मामले में रिपोर्ट मांगी है और कल bjp नेता मुकुल राय ने गृह मंत्री amit shah से मुलाकात की थी। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र ने चीन से कहा है उर्गई मुसलमानों को उनके भले के लिए नजरबंद किया गया है। जी हां दोस्तों, चीन का अक्सर ही शिनजियांग प्रांत में रहने वाले अल्पसंख्यक उर्गई मुसलमानों के प्रति कड़ा रुख अपनाने और उन्हें कैद करने का आरोप लगाता रहा है। वहीं दूसरी तरफ लगातार चीन अपने इस कदम का बचाव करता रहा है। चीन ने भी संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में अपने उत्तर पश्चिम शिनजियांग प्रांत में हजारों लोगों को विवादित रूप से कथित हिरासत में रखने का बचाव किया है। आपको बता दें कि तुनियांग ने दावा किया है कि वे वास्तविक शिक्षा और प्रशिक्षण केंद्र है। उनका छोटे अपराध करने और औघ धार्मिक कट्टरता के लिए प्रभावित लोगों को शिक्षा कर उन्हें आतंकवाद और चरमपंथ का पीड़ित बनाने के लिए रोकने के लिए दावा किया था। उप गवर्नर ने कहा है कि मध्य एशिया के पास शिनजियांग में 1990 के दशक में से लेकर के 2016 तक अलगाववादी ताकतों के पीड़ित रहा है, जिसमें से हजारों हमले किए गए हैं, जिसमें से कई लोग मारे भी गए हैं। तुनियांग ने दावा किया है कि इन केंद्रों का निर्माण होने के बाद भी यह आतंकवादी हमले का भी इस मामले के लिए नहीं सुनवाई करेगा। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि जो अगली खबर आ रही है G ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात के पहले ही ट्रंप ने दे दी है धमकी, भारत की टैरिफिक वृद्धि स्वीकार नहीं करनी होगी वापस। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि जापान के शहर ओसाका में भारतीय प्रधानमंत्री narendra modi और अमेरिका के राष्ट्रपति donald trump से मुलाकात होनी है। G 20 summit के लिए जापान रवाना होने से पहले ट्रंप ने मोदी को खास संदेश देते हुए ट्वीट करके कहा था और ट्रंप ने ट्वीट करके कहा था कि भारत को अमेरिका पर लगाए गए टैरिफिक वापस लेने होंगे, यह पूरी तरीके से अस्वीकार है। राष्ट्रपति donald trump ने सुबह में ट्वीट करके कहा है कि मैं यानी प्रधानमंत्री narendra modi से इस संबंध में बात करना चाहता हूं कि भारत में वर्षों से अमेरिका के खिलाफ ऊंचा शुल्क लगाता रहा है और हाल के दिनों में उसे और बढ़ा दिया है, यह अस्वीकार है और मैं शुल्क की निश्चितता रूप से वापस लेना चाहता हूं। ट्रंप जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के इतर प्रधानमंत्री narendra modi से द्विपक्षीय मुलाकात करेंगे। आम चुनाव में भाजपा की शानदार जीत के बाद मोदी के साथ उनकी यह पहली बैठक होगी। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi और अमेरिका के राष्ट्रपति donald trump इस बैठक में ऐसे समय में काफी अहम बात मानी जा रही है जब व्यापार और अर्थव्यवस्था से जुड़े विभिन्न मुद्दों को लेकर के दोनों देशों के संबंधों को एक साथ की कड़वाहट देखने को मिलेगी। अमेरिका द्वारा भारत की तरजीह व्यवस्था से बाहर किए जाने के जवाब में हाल ही में भारत ने अमेरिका को आयातित 28 वस्तुओं पर शुल्क लगा दिया था। आपको बता दें कि जापान के ओसाका में होने जा रहे G ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में शामिल होने से पहले प्रधानमंत्री narendra modi जापान पहुंच चुके हैं। वहीं अमेरिका के राष्ट्रपति donald trump व्हाइट हाउस से भी कुछ देर पहले ही ओसाका के लिए रवाना हो चुके हैं। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि दोस्तों भारतीय जनता पार्टी ने अपने सांसदों के लिए जारी किया है वही। जी हां दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी ने अपने loksabha सांसदों को 28 जून से लेकर के 1 जुलाई को संसद में मौजूद रहने के लिए तीन लाइन का व्हिप जारी किया है। पार्टी ने अपने राज्यसभा सांसदों को 1 जुलाई को सदन में मौजूद रहने के लिए भी तीन लाइन के व्हिप जारी किया है, जिसके मुताबिक loksabha में जम्मू कश्मीर के रिजर्वेशन बिल का पास किया जाएगा।